WELCOME back and नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का SYES TALK चैनल की एक और नई वीडियो में। और दोस्तों आज के इस वीडियो में हम यहाँ पर बात करने वाले हैं, आप एक youtuber है, आप एक ब्लॉगर है और आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल यहाँ पर मिल चुका है। तो आपको गूगल एडसेंस का अप्रूवल मिलने के बाद में कुछ इस तरह का एक मैसेज यहाँ पर आ रहा होगा, जिसमें कि आपको आपके डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन यहाँ पर करने की ज़रूरत होती है, आपकी आइडेंटिफाई वेरीफाई करने की ज़रूरत होती है, जिसके बाद आपके आइडेंटिफाई वेरीफाई होने के बाद में यहाँ पर जो है आपके जो एड्रेस होता है उस पर गूगल एडसेंस की ओर से एक पिन भेजा जाता है, फिर उसे भी वेरीफाई करना होता है। तो जब पिन मेरा यहाँ पर आएगा तो उसे किस तरह से वेरीफाई करना है वो जानकारी मैं आपको यहाँ पर दूंगा। आज के इस वीडियो में मैं यहाँ पर डॉक्यूमेंट किस तरह से वेरीफाई यहाँ पर करना है, किन बातों का ध्यान आपको यहाँ पर रखना है, ये सारी चीज़ें आज के इस वीडियो में यहाँ पर कवर करने वाले हैं। तो आप भी ये सब जानने के इच्छुक है, आप एक ब्लॉगर है, एक youtuber है, तो इस वीडियो को शुरू से आखिर तक जरूर देखिएगा और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि यहाँ पर हम Blogging से जुड़े टिप्स, YouTube से जुड़े टिप्स और ट्रिक्स समय समय पर लेकर आते रहते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं आपकी बात सेस के साथ।
तो दोस्तों मैंने अपने गूगल एडसेंस के अकाउंट में यहाँ पर जो है लॉगिन कर लिया है और अब यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि आपके पास यहाँ पर गूगल एडसेंस की तरफ से नोटिफिकेशन आया हुआ है कि you are not showing any ad yet become your need to verify your identify first. इसका मतलब कि जब तक आप अपनी आइडेंटिफाई यहाँ पर वेरीफाई नहीं करेंगे, जब तक आप जो है यहाँ पर अर्निंग ज़्यादा नहीं कर पाएंगे। एक दूसरा नोटिफिकेशन आप देख पा रहे होंगे जो कि है your payment are currently on hold, action is required to release payment, यानी कि अभी पेमेंट आपका जो है रोक के रखा हुआ है जब तक आप यहाँ पर जो है इस रिक्वायरमेंट को पूरी नहीं करते हैं, यानी कि अपनी आइडेंटिफाई वेरीफाई नहीं करते हैं, जब तक आपको जो है यहाँ पर गूगल एडसेंस की आपकी जो भी अर्निंग हुई है वो अभी जो है पेमेंट यहाँ पर आपको नहीं की जा सकती। तो यहाँ पर हमें जो है सबसे पहले हमारा आइडेंटिटी वेरीफाई करना है। इसे आइडेंटिफाई वेरीफाई करने के लिए आप यहाँ पर जो है एक्शन बटन पर क्लिक कर सकते हैं, लेकिन इससे पहले आपको दो तीन बातों का ध्यान जरूर रखना है। क्या होता है कि जब भी हम यहाँ पर YouTube चैनल बनाते हैं या अपना Blogging बनाते हैं तो एकदम से हमारा YouTube चैनल या Blogging का जो प्लेटफॉर्म है वो मोनेटाइज नहीं होता है। इसमें जो है छः महीने एक साल तक यहाँ पर लग जाते हैं और इस बीच हो सकता है हमारा जो है एड्रेस यहाँ पर चेंज हो गया हो, या हमने जब गूगल एडसेंस का अकाउंट यहाँ पर बनाया था हो सकता है उस समय हमने किसी दूसरे डॉक्यूमेंट से देख के यहाँ पर एड्रेस डाला हो और अभी यहाँ पर हम जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कर रहे हैं वो कोई दूसरा डॉक्यूमेंट हो। जैसे मेरे केस में मैं बात करूँ तो मैंने अकाउंट ओपनिंग करते समय यहाँ पर Aadhaar card का एड्रेस डाला था जो कि थोड़ा यहाँ पर अलग एड्रेस है, और अभी जो मैं यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरीफाई कर रहा हूँ ये जो है voter id card verify कर रहा हूँ, तो इन दोनों का एड्रेस भी है जो थोड़ा यहाँ पर डिफरेंस है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान में रखना है कि जो डॉक्यूमेंट आप यहाँ पर वेरीफाई कर रहे हैं उसी डॉक्यूमेंट का सेम टू सेम एड्रेस यहाँ पर आपको जो है डालना होता है। इसके लिए आपको क्या करना है, पेमेंट वाले ऑप्शन में जाएंगे। पेमेंट वाले ऑप्शन में यहाँ पर जो है आप एड्रेस चेंज कर सकते हैं। यहाँ नीचे आते हैं जो सेटिंग का ऑप्शन है, मैनेज सेटिंग में जाएंगे तो आपका जो भी यहाँ पर एड्रेस है उस एड्रेस को आप जो है पहले चेंज कर लीजिए। जिस डॉक्यूमेंट को आप अपलोड कर रहे हैं उस डॉक्यूमेंट का एड्रेस आपको यहाँ पर लगा देना है। इसके बाद में अब आपको यहाँ पर जो है आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करना है। तो यहाँ पेमेंट वाले ऑप्शन से भी आप वेरीफाई आइडेंटिटी वाले ऑप्शन पर यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं, लेकिन मैं आपको शुरू से यहाँ पर दिखाता हूँ। होम वाले ऑप्शन पर हम यहाँ पर आ चुके हैं और अब यहाँ एक्शन वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, जिसके बाद ये वापस से हमें वहाँ पर जो है पेमेंट वाले ऑप्शन पर ही लेकर आया है और अब यहाँ पर जो है वेरीफाई नाउ वाले बटन पर हमें जो है क्लिक कर देना है। वेरीफाई नाउ वाले बटन पर क्लिक करने के बाद यहाँ आपको जो है फिर से एक बार आपका एड्रेस चेक करने के लिए या आपके एड्रेस को एडिट करने का ऑप्शन मिलता है। चाहे तो यहाँ से भी आप जो है अपने एड्रेस को चेंज कर सकते हैं और अपने एड्रेस में सुधार कर सकते हैं यदि कोई गलती है तो। दूसरी चीज़ यहाँ पर आपको ध्यान में ये रखनी है कि डॉक्यूमेंट कौन से अपलोड आप यहाँ पर कर सकते हैं। तो आपका इंडियन passport है, आपके पास pan card है, आपके पास voter id card है या driving license है, इन चार डॉक्यूमेंट में से ही कोई भी एक डॉक्यूमेंट की आपको अच्छे से फ़ोटो निकाल लेनी है या उन्हें जो है स्कैन करके रखना है और फिर यहाँ पर जो है उन्हें अपलोड करना है, जैसे कि अपलोड का ऑप्शन यहाँ पर देख पा रहे होंगे। अपलोड करते समय फ़ोटो पे भी ध्यान ये देखिए कि आपके डॉक्यूमेंट का कोई भी हिस्सा यहाँ पर कटा हुआ नहीं होना चाहिए। आपके डॉक्यूमेंट का एड्रेस और उसमें जो फ़ोटो है ये जो है यहाँ पर साफ़ सुथरी होनी चाहिए। तीसरी चीज़, गूगल एडसेंस में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन करते समय आपको ध्यान ये रखनी है कि Aadhar card यहाँ पर एक्सेप्ट नहीं किए जाते हैं। आपको Aadhar card यहाँ पर जो है अपलोड नहीं करना है। जैसे कि स्पष्ट शब्दों में यहाँ लिखा हुआ आप देख पा रहे होंगे कि Aadhaar card are not accepted, यानी कि Aadhar card यहाँ पर स्वीकार नहीं किए जाते हैं। केवल चार document, Indian passport, PAN card, voter ID card और driving license ही यहाँ पर जो है एक्सेप्ट किए जाते हैं। चौथी बात, आपको यहाँ पर इन डॉक्यूमेंट को अपलोड करते समय ये ध्यान रखना है कि जैसे आप इंडियन passport यहाँ पर जो है अपलोड कर रहे हो तो उसका एक ही पेज, फ्रंट पेज ही यहाँ पर जो है काम कर जाएगा। pan card का भी एक ही पेज यहाँ पर काम कर जाएगा। लेकिन आप यदि यहाँ पर driving license या वोटर आईडी अपलोड कर रहे हैं तो इनके आगे का पीछे का दोनों साइड की कॉपी यहाँ पर लगती है। इन दोनों साइड की कॉपी को मर्ज करके आपको एक ही पेज पर सामने यहाँ पर लाना है और फिर यहाँ पर जो है आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करना है। और अपना डॉक्यूमेंट अपलोड करने के बाद यहाँ पर सबमिट का बटन आप देख पा रहे होंगे, इस पर आपको क्लिक कर देना है। जैसे कि मेरा डॉक्यूमेंट आप देख पा रहे होंगे यहाँ पर जो है अपलोड हो चुका है और इस सबमिट बटन पर मैं क्लिक कर देता हूँ। अब यहाँ पर आप देख पा रहे होंगे कि ये बता दे रहा है कि आपका जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है वो आपके पास से निकल कर हमारे पास आ रहा है और ये जो है अभी प्रोसेस में है। आपको यहाँ पर जो है आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन किया जाएगा, उसको चेक किया जाएगा कि वही डॉक्यूमेंट आपने दिया है या नहीं जो आपने एड्रेस में दिया है और उसी एड्रेस से आपका अकाउंट यहाँ पर जो है लिंक है या नहीं। यहाँ पर आपको जो है टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। यदि एक बार यह डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन फेल हो भी जाता है तो दूसरी बार, तीसरी बार भी आप यहाँ पर डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कर सकते हैं और इसके बाद भी यहाँ पर आपका डॉक्यूमेंट वेरीफाई नहीं होता है तो गूगल एडसेंस की ओर से आपको यहाँ पर ईमेल किया जाता है और ईमेल के थ्रू आप फिर उनको जो है डॉक्यूमेंट यहाँ पर अपलोड करके भेज सकते हैं।
तो यहाँ पर टेंशन लेने वाली कोई भी बात नहीं है, आपको केवल अच्छे से अपने जो भी डॉक्यूमेंट है उनकी ये फ़ोटो यहाँ पर खींचनी है या उन्हें जो है स्कैन करना है। यदि कोई ऐसा डॉक्यूमेंट है जिनके दोनों साइड की फ़ोटो की रिक्वायरमेंट है तो उन्हें जो है एक ही साइड मर्ज करके यहाँ पर जो है उनका एक फ़ोटो आपको यहाँ पर बना लेना है और जो डॉक्यूमेंट आप यहाँ पर अपलोड कर रहे हैं उसी डॉक्यूमेंट का एड्रेस आपके गूगल एडसेंस के अकाउंट में यहाँ पर होना चाहिए। साथ ही यहाँ पर Aadhaar card एक्सेप्ट नहीं किया जाता है, केवल driving licence, pan card, voter id card और passport ही यहाँ पर जो है एक्सेप्ट किया जाता है। तो दोस्तों आप यदि एक youtuber है या एक ब्लॉगर है और आपका गूगल एडसेंस का अप्रूवल आपको यहाँ पर मिला है तो आप भी यहाँ पर इस तरह से अपने डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कर सकते हैं और अपनी अर्निंग को यहाँ पर जो है अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफ़र करने के लिए आगे प्रोसेस कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर गूगल एडसेंस के वेरिफिकेशन में जैसे ही आपका डॉक्यूमेंट वेरीफाई किया जाता है, आपने जो एड्रेस यहाँ पर दिया है उस पर गूगल एडसेंस की ओर से पिन नंबर भेजा जाता है। वो पिन नंबर आपको यहाँ पर रिसीव होगा, वो पिन नंबर आपको यहाँ पर डालना होगा, अपनी बैंक डिटेल डालनी होगी और फिर बैंक डिटेल में आप अपने जो अर्निंग आपने की है, जो पैसे यहाँ से कमाए हैं, उन्हें जो है रिसीव कर सकते हैं। तो आगे जैसे ही ये जो प्रोसेस आगे बढ़ती है उसके बारे में भी हम यहाँ पर चैनल पर आपको समय पर जानकारी देंगे। जैसे ही हमारा जो है डॉक्यूमेंट वेरीफाई होता है, गूगल एडसेंस की तरफ से हमें भी पिन यहाँ पर भेजा जाता है, तो बैंक डिटेल वगैरह और पिन किस तरह से सबमिट करनी है वो जानकारी भी यहाँ पर जो है आपको चैनल पर मिलेगी। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। यदि आप एक youtuber है, ब्लॉगर है, ऑनलाइन अर्निंग करने में इंटरेस्ट रखते हैं तो हमारे चैनल पर आपको जो है इसी तरह के वीडियोज़ यहाँ पर मिलते रहते हैं। तो आई होप दोस्तों आज के इस वीडियो में दी गई इन्फॉर्मेशन आपको पसंद आई होगी। ये वीडियो जानकारी आपको अच्छी लगी हो, वीडियो को लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में किसी जानकारी के साथ, तब तक के लिए बने रहिएगा SYES TALK के साथ।